opencourse में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है एलिगेशंस। आज सबसे पहले हम देखेंगे वेटेड एवरेज क्या होता है, क्योंकि वेटेड एवरेज पर ही हम एलिगेशन लगाते हैं। फिर आता है हमारा स्केल ऑफ एलिगेशन और लास्ट में फिर हम देखेंगे कुछ एग्जांपल्स जिन्हें हम कहेंगे एप्लीकेशंस ऑफ एलिगेशन, कि एप्ली-, जो हमारे एलिगेशन है वो किस किस तरह के क्वेश्चंस में हम लगा सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम पहले टॉपिक हमारे वेटेड एवरेज से। अब लास्ट चैप्टर में हमने देखा था एवरेजेस को। अब एवरेज और वेटेड एवरेज में थोड़ा सा एक अंतर है, उसे हम इस वाले एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। तो एक हमारे पास है लेफ्ट हैंड साइड और दूसरा है हमारे पास राइट हैंड साइड। तो सबसे पहले हम इस वाले पार्ट को देखते हैं। दो तरह के चावल हैं, दो वैरायटी के चावल हैं। एक की कीमत है तीस रुपये प्रति केजी प्रति किलो और दूसरे की है चालीस रुपये प्रति किलो। अब अगर क्वांटिटी की बात करें तो हम मान के चल रहे हैं कि दोनों की अभी हम एक एक किलो लेके चल रहे हैं। इसे आप सेम क्वांटिटी में दो दो किलो, तीन तीन किलो या चार चार किलो कितना भी आप ले सकते हैं, बस ये वाला पार्ट आप सेम रखिएगा। तो लेफ्ट वाला हमारा जो पार्ट है, अब इसमें अगर हमें ये निकालना हो कि इन दोनों तरह के जो चावल हैं इन्हें अगर हम मिला दें तो जो हमारी कीमत रहेगी, कॉस्ट प्राइस रहेगा, वो रिजल्टेंट क्या आएगा। मतलब बेसिकली हम ये पूछ रहे हैं कि अगर इन दोनों को हम मिला दें तो जो हमारी एवरेज कॉस्ट आएगी वो कितनी होगी पर केजी, प्रति किलो के हिसाब से। तो हमें पता है, हम एवरेज में देख चुके हैं, यहाँ पर इसकी कॉस्ट कितनी है तीस, ये क्या है थर्टी रुपीज़ पर केजी, और कितनी क्वांटिटी है तो वन, तो हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन प्लस इसकी बात करें तो ये है चालीस रुपये का, और कितनी क्वांटिटी है अगेन एक किलो, एक किलो का है। अब डिवाइड किससे करेंगे, हमें पता है यहाँ पर भी एक किलो है, यहाँ पर भी एक किलो, तो टोटल कितना हो गया हमारा वन प्लस वन टू। तो ये हमें देगा thirty plus forty seventy by two, मतलब थर्टी फाइव रुपीज़ पर के जी। ये हमारा आया क्या एवरेज कॉस्ट किसका, जब हमने एक, एक वैरायटी के चावल को दूसरे वैरायटी के चावल से मिक्स किया। कितना मिक्स किया, एक एक किलो मिक्स किया, हालांकि इनकी जो कीमत थी वो अलग-अलग थी। तो ये वो हमारा नॉर्मल एवरेज का केस। अब यहाँ पर जो क्वांटिटी है इसे आप चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप चेंज करें वो एक जैसे रखिएगा। दो दो किलो लेके चलिए या फिर तीन तीन किलो या दस दस किलो, कुछ भी लेके आप चलिए, लेकिन ये जो है दोनों इन्हें आप सेम रखिएगा, ये वाला और ये वाला। अब हम बात करते हैं राइट हैंड साइड वाले में। यहाँ पर जो पहला वैरायटी का जो चावल था वो है तो तीस ही रुपए का, आप देखेंगे कॉस्ट दोनों की सेम है, लेकिन अंतर कहाँ पर आ रहा है, क्वांटिटी में आ रहा है। अब हम इस वाले चावल की जो वैरायटी है इसका दो किलो मिला रहे हैं इस वाले चावल की वैरायटी के एक किलो से। तो जब हम यहाँ पर क्वांटिटी दोनों की अलग कर देते हैं तो वो केस बनता है हमारा वेटेड एवरेज का।
यहाँ पर वेट क्या है, ये जो क्वांटिटीज आ रही हैं कि हम कितने किलो चावल को मिला रहे हैं, ये यहाँ पर होते हैं वेट, और ये तो हमारा एवरेज कॉस्ट जो है यहाँ पर है। तो यहाँ पर हमारा वेट जो है दोनों पर सेम है, लेकिन यहाँ पर हमारा जो वेट है वो अलग-अलग है क्योंकि हम अलग-अलग क्वांटिटी के चावलों को मिक्स कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर मैं इसकी एवरेज कॉस्ट निकालना चाहूँ तो यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा, पहले वाले केस में तीस रुपए के वो चावल हैं प्रति केजी, कितने चावल हैं, दो किलो। दूसरे वाले में चालीस रुपए उनकी कीमत है और कितने हैं, एक किलो। अब डिवाइड में कितने से करूंगा, टोटल कितना केजी हो गया हमारे पास, टू प्लस वन मतलब थ्री। ये हमें कितना देगा, ये हो जाएगा हमारा साठ, ये हो जाएगा हमारा चालीस मतलब सौ। और तीन से जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये हमें देगा thirty three point three three rupees पर केजी। तो अब यहाँ पर इन दो एग्जाम्पल्स में आप अंतर समझिएगा, वेट क्या आ रहा है यहाँ पर। हम एवरेज तो हमें पता है क्या होता है, पर अभी weighted average क्या हो गया। तो वेटेड हम तब कैलकुलेट करते हैं जब हमारे पास जो क्वांटिटी हम मिक्स कर रहे हैं, दो चीज़ों की जो क्वांटिटी हम मिक्स कर रहे हैं अगर वो अलग-अलग हैं, जैसे कि इस केस में, तो ये हमारा एग्जाम्पल हुआ किसका, weighted average का, और ये एग्जाम्पल हमारा किसका हुआ, नॉर्मल एवरेज का। अब weighted average में एक, एक और हम एग्जाम्पल यहाँ पर देखते हैं और आपको थोड़ा सा क्लियर होगा ये चीज़। दो क्लास है हमारे पास, एक में जो बच्चे हैं उनकी एवरेज एज है बारह और जो दूसरी क्लास है उसमें जो बच्चे हैं उनकी एवरेज एज, एज है सोलह। अब पहली क्लास में भी दस बच्चे हैं, दूसरी क्लास में भी दस बच्चे हैं, मतलब यहाँ पर जो क्वांटिटी है वो सेम है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं राइट हैंड साइड पर, तो जो हमारी एवरेज, जो एवरेज एज थी वो हमने सेम रखी बारह और सोलह, लेकिन हमने क्या अंतर कर दिया कि अब नंबर्स हमने यहाँ पर बदल दिए, यहाँ पर चार है और यहाँ पर तीन है। तो मुझे पता है ये वाला पार्ट हमारा नॉर्मल एवरेज की तरह काम करेगा और यहाँ पर हमें लगाना पड़ेगा weighted average. अब ऊपर आप देखेंगे नॉर्मल एवरेज में जब हम डिवाइड कर रहे थे तो हमने दो से डिवाइड किया, भले ही यहाँ पर क्वांटिटी वन वन थी, लेकिन अगर यहाँ पर क्वांटिटी चेंज भी कर देते तो भी सिंप्लीफाई करके मुझे डिनोमिनेटर में टू ही मिलता। लेकिन यहाँ पर जब हम दो तरह की क्वांटिटी जो वैरायटी उन्हें, हम जब उनका एवरेज निकाल रहे हैं तो यहाँ पर हम टोटल क्वांटिटी से यहाँ पर डिवाइड करते हैं। इसे आप थोड़ा सा यहाँ इस एग्जाम्पल से भी देखें तो आपको और समझ में आएगा। अगेन यहाँ पर मैं एवरेज निकालना चाहूँगा तो पहली वाली क्लास हम लेते हैं क्लास ए को, यहाँ पर उनकी एवरेज एज कितनी है ट्वेंटी और बच्चे कितने हैं दस, तो टोटल एज कितनी हो जाएगी वन ट्वेंटी। अब इसमें ऐड करेंगे सोलह मल्टीप्लाई बाय टेन और इसे हम डिवाइड करेंगे टेन प्लस टेन मतलब ट्वेंटी से। इसी को अगर मैं सिंप्लीफाई करूं, यहाँ से मैं दस को काट देना चाहता हूं तो twelve into one plus sixteen into one divide by ये कितना हो जाएगा टू। बेसिकली ये क्या हो गया twelve plus sixteen divide by two. अब ये वाला जो पार्ट है ये ये आप देखें बिल्कुल नॉर्मल से एवरेज की तरह काम कर रहा है। बारह में सोलह जोड़ा और दो चीज़ें थी तो हमने उसे दो से डिवाइड कर दिया। वैसे ही यहाँ पर भी काम कर रहा था, तीस और चालीस, सत्तर लिखा और दो से डिवाइड कर दिया। तो ये वाला पार्ट हमारा नॉर्मल एवरेज की तरह काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि क्वांटिटी सेम है, मतलब वेट जो है वो दोनों जगह सेम है। यहाँ पर भी वेट दस दस है, मतलब सेम है, तो इस दस को हम ना भी लिखते तो भी बारह प्लस सोलह और डिवाइड बाय दो हम कर देते हैं तो हमें अपना एवरेज मिल जाता। लेकिन ऐसा हम यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वेट अलग हो रहे हैं, है ना, वजन हम उस पर डाल रहे हैं। कितना एवरेज तो है लेकिन वो कितने वजन पर है। यहाँ पर अलग अलग एवरेज है लेकिन एक ही जैसे वजन पर है, इसलिए वो यहाँ पर आप देखेंगे टेन टेन सारे कैंसिल आउट हो जा रहे थे, लेकिन यहाँ पर वो कैंसिल आउट नहीं होते हैं। इसमें अगर मुझे एवरेज निकालना हो तो weighted average क्या निकलेगा, अगेन ट्वेल्व मल्टीप्लाई हम करेंगे उसमें फोर प्लस यहाँ से हम लेंगे सिक्सटीन मल्टीप्लाई हम करेंगे उसमें थ्री और डिवीजन में हम क्या लेंगे यहाँ पर फोर प्लस थ्री मतलब सेवन। अब इसे जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमें देगा फोर्टी एट, ये भी फोर्टी एट, तो ये हमारा हो जाएगा नाइन्टी सिक्स डिवाइडेड बाय सेवन। ठीक है, तो ये हुआ हमारा weighted average वाला केस और ये हुआ हमारा नॉर्मल केस। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि नॉर्मल केस में किस तरह से हम एवरेज निकाल सकते हैं। वहां पर हमारे वेट का कोई वैल्यू नहीं होती, हम उसे इग्नोर करके सिंपली एवरेज का हम एवरेज ले लेते हैं। लेकिन weighted average में हम एवरेज का एवरेज नहीं ले पाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वेट अलग अलग होते हैं। अब यहाँ पर हमने एग्जाम्पल देखा, तो अब हम कुछ लिखना चाहेंगे जिसे हम कहेंगे general formula of weighted average. बिल्कुल सबसे बेसिक मेथड होती है weighted average निकालने की। हम अभी सिंपली सिंप्लिसिटी के लिए दो केस ले लेते हैं। पहला, जब हम दो क्वांटिटीज को मिक्स कर रहे हैं, तो उस केस में अगर मैं weighted average को लिख रहा हूं डब्ल्यू एवरेज, ठीक है, ये हुआ हमारा weighted average. हमारे पास दो क्वांटिटीज हैं। पहली क्वांटिटी का जो एवरेज है वो है ए वन। कितना नंबर है ए वन का, तो मैं उसे मल्टीप्लाई कर रहा हूं एन वन से। ए वन है एवरेज, एन वन है क्वांटिटी। जैसे यहां पर ए वन होगा हमारा बारह और एन वन होगा हमारा चार, प्लस इसमें हम ऐड करेंगे ए टू, सेकेंड वैरायटी का जो भी हमारा एवरेज है, और मल्टीप्लाई करेंगे उसका नंबर एन टू। और डिवीजन में हम क्या लेते हैं, N one plus N two. ये हुआ हमारा weighted average का फॉर्मूला। कितनी, जब हमने दो तरह की क्वांटिटीज को मिक्स किया। जैसे यहाँ पर जो हम ये कर रहे हैं twelve into four plus sixteen into three divide by seven, हम यही वाले weighted average का वहां पर फॉर्मूला लगा रहे हैं। अब अगर दो से ज़्यादा क्वांटिटीज हों तो उस केस में तो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं तीन क्वांटिटीज के लिए। तो तीन क्वांटिटीज के लिए weighted average का अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो वो होगा A one multiply by N one plus A two multiply by N two plus A three multiply by N three थ्री और यहाँ पर डिवीजन में N one plus N two plus N three. और भी अगर तीन से ज़्यादा होंगी तो हम इसी फॉर्मूले को आगे बढ़ाते जाएंगे, पर अभी हम अपने को लिमिट करेंगे टू और थ्री में, और खासकर जब हम एलिगेशन लगाएंगे तब हम अपने आप को लिमिट करेंगे टू वाले केस में। तो ये हुआ हमारा जनरल फॉर्मूला weighted average निकालने का। तो यहाँ से होपफुली आपको एवरेज और weighted average में अंतर समझ में आ गया होगा। अब जो एलिगेशन हम लगाते हैं वो सिंपली एक मेथड है जिसे हम लगाते हैं weighted average के केसेस में। एवरेज में भी लगा सकते हैं, पर एवरेज और weighted average एक ही हो जाएगा जब हमारे वेट सेम हो जाते हैं, ठीक है। अब स्केल ऑफ एलिगेशन समझने से पहले हम पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं। यहां पर हमें दिया है पांच किलो हमारे गेहूं हैं जिनकी जो कीमत है वो बारह बारह रुपए प्रति किलोग्राम है, और तीन किलो हमारे पास गेहूं है दूसरी वैरायटी के जिसकी कीमत है बीस रुपए प्रति किलोग्राम। दोनों को हमने मिक्स किया और अब हमें बताना है कि जो मिक्सचर बनेगा उसकी एवरेज कॉस्ट क्या बनेगी। तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व करते हैं weighted average से, जो हमारी बेसिक मेथड है। पाँच किलो हमारे गेहूं हैं बारह रुपए के, तो एवरेज यहाँ पर कितना है बारह, मैं लिखूंगा बारह मल्टीप्लाई बाय कितना, पाँच क्वांटिटी है, प्लस इस वाले का एवरेज कितना है कॉस्ट बीस, कितना है वो तीन किलो है, और डिवाइड में कितना करेंगे हम इसे, पाँच किलो और तीन किलो मतलब आठ किलो। तो ये हमारा बनेगा साठ और साठ मतलब एक सौ बीस, और आठ से जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा पंद्रह। पंद्रह क्या आएगा हमारा एवरेज कॉस्ट ऑफ मिक्सचर, मतलब फिफ्टीन रुपीज पर केजी। ये हमने निकाला कैसे, weighted average से। अब इसमें हम एलिगेशन लगाना चाहेंगे। हमें ये पता है जहां जहां weighted average लगता है वहां वहां हम एलिगेशन लगा सकते हैं। तो एलिगेशन क्या हुआ, एलिगेशन एक मेथड है जो कि हम हमें सिंप्लीफाई करके देता है हमारे weighted averages में। अब weighted average को इस तरह से कैलकुलेट करना बहुत बेसिक हमारा तरीका हुआ। कई बार इसमें आप देखेंगे हमें यहाँ पर दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, फिर यहाँ पर डिवाइड करना पड़ रहा है। अब चूंकि यहाँ पर नंबर ईजी हैं इसलिए हमें करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही, लेकिन कई बार नंबर्स डिफिकल्ट हो जाते हैं, डेसिमल्स में आ जाते हैं, फ्रैक्शंस में आ जाते हैं, तब हमें प्रॉब्लम आनी शुरू होती है। तो ऐसे केसेस में हम प्रीफर करते हैं कि हम एलिगेशन लगाएं। एलिगेशन का जो मेथड है वो weighted average के फॉर्मूला मेथड से कई गुना ज़्यादा फास्ट काम करता है। अब हम इसी में देखते हैं कि हम एलिगेशन कैसे लगा सकते हैं। एलिगेशन में हम क्या करते हैं, हमारे पास दो averages हैं, एक हुआ हमारा ए वन, ये हुआ हमारा ए वन, ये हुआ हमारा ए टू। तो जो भी हमारे पास जो averages होते हैं उसमें एक छोटा होगा और एक बड़ा होगा, है ना। तो सबसे छोटा वाला जो एवरेज होता है उसको हम लेफ्ट हैंड साइड पे लिख लेते हैं। जैसे यहां पर हम लिख लेंगे बारह को, और इस तरह से हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं बीच में। फिर राइट हैंड साइड पे हम लिख लेंगे जो सबसे बड़ा वाला एवरेज है, यहाँ पर है 20। अब जरूरी नहीं कि आप छोटे वाले को यहीं पर लिखें, मैं ये सिंपली फॉलो कर रहा हूँ नंबर लाइन को। जैसे जब हम नंबर लाइन ड्रॉ करते हैं तो हमें पता है कि हम इस साइड छोटे नंबर्स को लेते हैं और इस साइड हम बड़े नंबर्स को लेते हैं। तो इसी को मैं फॉलो कर रहा हूँ ताकि कैलकुलेशन में मुझे कंफ्यूजन ना हो। आप अगर कर पा रहे हैं, विजुअलाइज कर पा रहे हैं, तो आप 20 को यहाँ पर और 12 को यहाँ पर भी लिख सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस पर समझने के लिए और ताकि गलतियाँ ना हो, मैं छोटे वाले एवरेज को लेफ्ट हैंड साइड पे और बड़े वाले एवरेज को राइट हैंड साइड पे, मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में, है ना, घटते क्रम में मैं इसे जमाया मैंने। अब इस पर हम वेट्स लिखेंगे। अब मुझे वेट पता है, हम ऊपर देख चुके हैं। तो यहाँ पर 5 किलो है, 12 वाला, 12 रुपये जो 12 रुपये प्रति किलो आ रहा है वाला जो हमारा गेहूं है, तो 12 के ऊपर वेट, वेट को मैं ग्रीन से लिख लेता हूँ। हमारे पास कितना है, 5, 5 को मैंने लिखा ब्रैकेट में। 20 वाले पर वेट कितना होगा, 3, तो यहाँ पर मैंने लिखा इसे 3। ठीक है, 5 और 3 क्या है इस केस में हो गए हमारे वेट्स हो गए, मतलब 12 वाला जो है वो कितना है, 5 किलो, 20 वाला जो हमारा कितना है वो है कितना, 3 किलो। अब यहां पर हम काम करेंगे जो हमारी स्केल ऑफ एलिगेशन है, यहां है 5, यहां है 3, मतलब टोटल कितना हुआ हमारा 8। तो ये जो स्केल बनी, जैसे नॉर्मल स्केल होती है तो उसमें हमारे नीचे सेंटीमीटर्स भी लिखे होते हैं और ऊपर इंचेस में लिखा होता है, तो उसमें अलग अलग गैप रहती है। सेंटीमीटर वाले छोटे छोटे रहते हैं और इंचेस वाले जो मार्क बने रहते हैं वो बड़े बड़े से रहते हैं। तो वही हुई हमारी स्केल। अब यहाँ पर हम स्केल, ये इसे भी आप एक स्केल की तरह मानिए जो शुरू 12 से हो रही है और ख़त्म 20 पर हो रही है। अब इस स्केल में भी बीच में कई सारे मार्किंग बनेंगे, तो कितने सारे मार्क बनेंगे, इसको और इसको आप ऐड कर दीजिए, मतलब फाइव प्लस थ्री एट। यहाँ पर टोटल जो डिवीजन बनेंगे, अगर मैं यहाँ पर डिवीजन बनाऊं तो मुझे 8 यहाँ पर गैप बनानी है, तो 8 गैप बनाने के लिए मैं लाइन कितनी खींचूंगा, 7, 1 2 3 4 5 6 7। अब आप देखेंगे 1 2 3 4 5 6 7 और 8, टोटल हमारी 8 गैप बन गई। 5 प्लस 3 8, तो हमने उसी तरह से यहां पर गैप बनाया। अब यहां पर 20 और 12 में डिफरेंस कितना है, 20 और 12 में डिफरेंस है 8 का। हमारे डिविजन्स कितने हैं, वो भी 8 हैं, मतलब 1। ये जो बीच का गैप है वो कितने का होगा, एक एक का होगा। तो इसे अगर मैं लिखूं, इसे मैं लिख देता हूं लाइट ब्लू से। यहां पर अगर 12 है तो यहां पर बनेगा 13, यहां पर 14, यहां पर 15, यहां पर 16, यहां पर 17, यहां पर 18, यहां पर 19 और यहां पर 20 तो है ही। तो इस तरह से हमने स्केल बनाया। अब ये स्केल कैसे बना, 5 और 3 8 है, मतलब पहले तो मुझे ये पता है कि बीच में 8 गैप होंगी। अब वो गैप कितनी कितने की होंगी, तो मैंने देखा 20 और 8 12, 8 का जो है हमारा टोटल यहाँ पर टोटल हमारी स्केल है, उस स्केल को मुझे आठ भागों में डिवाइड करना है, तो एक भाग कितना होगा, एक का होगा। तो इसलिए यहाँ पर बारह के बाद तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह इस तरह से आ रहा है। मतलब एक एक यहाँ पर जो मार्क है वो एक एक हमारे स्केल को डिनोट करता है। जैसे सेंटीमीटर होता है उसमें छोटे छोटे रहते हैं, है ना, कम गैप पे हमारी मार्किंग बनी होती है। जब इंच इंच वाली स्केल में देखेंगे तो बड़े बड़े गैप पे वहाँ पर मार्किंग होती है। तो वो मार्किंग कैसे हो रही है वही हम यहाँ पर इस तरह से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें हम क्या देखते हैं, ये हमने यहाँ पर बनाया स्केल को। अब हम आते हैं ये वाले पार्ट पे। यहाँ पर भी मैं क्या कर रहा हूँ, आप जैसे देखें यहाँ पर है बारह तो वो था हमारा ए वन, यहाँ पर है बीस वो था हमारा ए टू, यहाँ पर है हमारे पाँच वो था हमारा यहाँ पर एन वन, और यहाँ पर जो हमारा तीन है वो है हमारा यहाँ पर एन टू। ठीक है, ये हमने बना दी स्केल। इस स्केल को हम अभी और देखते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, ये हमने स्केल बना दी। अब इसी वाले पार्ट को अगर आप देखेंगे, छोटा वाला पार्ट, या यहीं से हम शुरू करते हैं, ए वन यहाँ पर है, ए टू यहाँ पर है, और कुछ ना कुछ हमारा एवरेज टोटल मिलाकर बनेगा। अब एवरेज वाली क्लास में हमने ये देखा था कि जब भी दो क्वांटिटीज हम लेते हैं उन्हें जब हम मिलाते हैं तो एवरेज हमारा छोटी से बड़ा और बड़े क्वांटिटी से छोटा होता है। तो एवरेज हमेशा स्केल के कहीं ना कहीं बीच में ही आएगा, ना तो बिल्कुल कॉर्नर पे होगा ना इसके बाहर होगा। तो मैंने मान लिया कि कोई ए वाली प्लेस है जो ए वन और ए टू का एवरेज हमें मिला के देगी। ठीक है, अब ये जो ग्रीन वाला, ये जो ब्लू वाला यहाँ पर पार्ट है स्केल का, ये जो पार्ट है ये जाता है एन वन पे। तो अगर मैं इसे डैश लाइन पर बनाऊं और ब्लू से मैं सिलेक्ट कर लेता हूं तो ये पार्ट जाएगा एन वन को, और अगर मैं ग्रीन से इसे बना दूं तो ये वाला पार्ट जाएगा एन टू को। मतलब ए और ए टू के बीच का जो गैप होता है वो यहाँ पर आता है, और ए वन और ए के बीच का जो गैप होता है वो यहाँ पर आता है, दोनों ऐसे क्रॉस हो जाते हैं। ठीक है, तो अगर इसी मेथड को मैं यहाँ पर देखूं, मतलब तीन जो है वो यहाँ से शुरू होना चाहिए और पाँच जो है वो यहाँ पर आना चाहिए। मतलब अगर मैं इसे दो अलग कलर्स में करके देखूं, तीन के लिए अगर मैं बनाऊं तो वो कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ तक तीन, और पाँच के लिए अगर मैं बनाऊं और उसे मैं अगर ऑरेंज से करूं तो ऑरेंज वाला मुझे दिखेगा ऐसा कुछ। तो पाँच हमारा यहाँ पर है, तीन हमारा यहाँ पर है। इस तरह से ये आपस में एक्सचेंज से हो जाते हैं। तो तीन ये है, बारह ये है, तो मतलब इसका मतलब बारह से मुझे तीन आगे बढ़ना पड़ेगा, पीछे नहीं जाऊंगा क्योंकि पीछे तो स्केल ही नहीं है, स्केल तो हमारी आगे बढ़ रही है, बारह से बीस बढ़ रही, मतलब ट्वेल्व, पेन चेंज कर देता हूं मैं, स्टैंडर्ड लेके यहाँ पे हो जाएगा हमारा ट्वेल्व, प्लस ये कितना है, तीन डिवीजन है और हर डिवीजन कितना है, एक एक मार्किंग का है, मतलब थ्री इंटू वन थ्री कितना हो जाएगा पंद्रह। यही हमारा आंसर है। या इस वाले पार्ट से देखूं तो बीस और इसमें कितना, अब बीस के मैं आगे तो जोड़ूंगा नहीं क्योंकि वहां तो स्केल ही नहीं, मुझे पीछे आना पड़ेगा, तो बीस में कितना माइनस करूंगा मैं, फाइव इंटू वन, तो ट्वेंटी माइनस होगा फाइव, वो भी हमें कितना देगा फिफ्टीन। यही हमारा आंसर है। तो यहाँ पर भी हमने वेटेड एवरेज से फिफ्टीन रुपीज़ पर केजी निकाला, यहाँ पर भी हमने उसे फिफ्टीन रुपीज़ पर केजी निकाला। चाहे आप इससे निकाल लीजिए, चाहे आप इससे निकाल लीजिए, पर यहाँ पर आपको जो समझना है, इसके ऊपर जो वेट आएगा वो जाएगा यहाँ पे और इसके ऊपर जो वेट आएगा वो जाएगा यहाँ पे। तो यही है हमारी स्केल ऑफ एलिगेशन। ठीक है, दो चीज़ें हमें ए वन पता थी, ए टू पता थी, एन वन मतलब वेट पता था, एन टू वाला वेट पता था। अब मुझे ये पता है कि इसी स्केल में बीच में कहीं ना कहीं पर हमारा एवरेज आएगा टोटल। मैंने मान लिया ए वन जो हमारा एवरेज ए है वो यहाँ पर आ रहा है, तो ये वाला जो स्केल वाला पार्ट होता है ना, जितने भी यहाँ पर वो जितनी गैप होगी वो आ जाएगी हमारी एन वन पे, या एन वन जो होगा वो हमारी ये गैप को डिनोट करेगा। उसी तरह से ये जो गैप होगी वो आ जाएगी ए टू के वेट पे, मतलब जो ए टू का वेट होगा वो इस वाली गैप को डिनोट करेगा। वही चीज़ हमने यहाँ पर करी थी। अब जैसे यहाँ पर इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ, इसे मैं लिख देता हूँ ऑरेंज से फाइव, और यहाँ पर हमने लाइट ब्लू यूज़ किया है तो लाइट ब्लू से यहाँ पर लिख देता हूँ मैं थ्री। अब आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा, जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया वही चीज़ यहाँ पर हो गई। तीन वाला जो वेट था वो क्रॉस होके यहाँ पर आया है और पाँच वाला जो वेट था वो क्रॉस होके यहाँ पे आया है। मतलब पंद्रह से बीस का जो गैप था वही हमारा यहाँ पर वेट है और बारह से पंद्रह के बीच में तीन का गैप है तो वही हमारा यहाँ पर वेट है। इस तरह से हमारी स्केल ऑफ एलिगेशन काम करती है। अब हम इसी में और नेक्स्ट एग्जाम्पल पहले देख लेते हैं। सेम एग्जाम्पल है, यहाँ पर मैंने क्या किया, वेट बदल दिए। वहाँ पे पाँच था तो मैंने वहाँ यहाँ पर तीन कर दिया, वहाँ पर तीन था तो यहाँ पर मैंने एक कर दिया। क्यों? क्योंकि मैं आपको एक दूसरी स्केल बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर तो हमने यहाँ पर गैप भी आठ थी, इन दोनों का सम भी आठ था तो हमारे पास वन आ गया। क्या होगा अगर इन दोनों में से कोई भी चीज़ अलग होगी और हमारा वन के अलावा कुछ आए, तो उसी तरह का ये एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर अगेन बारह और बीस हमारा जो एवरेज ए वन और ए टू है वो सेम है, तो मैं यहाँ लिखूंगा बारह, यहाँ मैं लिखूंगा बीस, और मुझे पता है जो weighted एवरेज होगा इनके बीच में ही आएगा कहीं ना कहीं। अब मुझे डिसाइड करना है वेट, तो एक को मैं ले लेता हूँ ऑरेंज से, बारह के ऊपर कितना वेट है तीन, और लाइट ब्लू से ले लेते हैं बीस के ऊपर कितना वेट है एक। ठीक है, अब हम बनाते हैं इसकी स्केल। मुझे पता है कि चार और एक आ रहा है, तीन और एक है, मतलब टोटल हो गया चार, मतलब इसके बीच में गैप्स कितनी होंगी, टोटल चार गैप होंगी। तो मैं यहाँ पर एक दो तीन, है ना, पहली गैप, दूसरी गैप, तीसरी गैप और चौथी गैप। तो हमने टोटल गैप बना ली। अभी गैप है कितने कितने मार्किंग की, ये हम कैसे पता करेंगे? तो 20 और 12 के बीच में कितना अंतर है, आठ का अंतर है, मतलब टोटल डिस्टेंस है आठ, और उस आठ डिस्टेंस को हमें कितने भाग में डिवाइड करना है, थ्री प्लस वन चार। तो एक जो हमारा डिस्टेंस हुआ वो कितना हुआ, दो का, मतलब ये दो यूनिट। अब यहाँ पर बारह के बाद क्या आएगा, मैं इसे रेड से लिख लेता हूँ। बारह के बाद हमें दो दो का गैप चाहिए, तो यहाँ पर होगा फोर्टीन, फोर्टीन के बाद टू का गैप सोलह, सोलह के बाद और दो का गैप अट्ठारह, और फिर बीस तो हमारे पास यहाँ पर है ही, है ना। तो इस वाले केस में क्या हो रहा था, एक का हमारा गैप आ रहा था, तो इसलिए बारह तेरह चौदह पंद्रह इस तरह से चल रहा था। इस वाले क्वेश्चन में दो दो का गैप आ रहा है, तो हम बारह के बाद चौदह, फिर सोलह, फिर अट्ठारह, फिर बीस ले रहे हैं। अगेन सेम लॉजिक हम अप्लाई करेंगे। हमें पता है यहाँ जो वेट आता है वो यहाँ पर यहाँ की डिस्टेंस को बताता है, तो वन दो से मल्टीप्लाई होगा, मतलब दो का गैप देगा। गैप हमने ऑलरेडी निकाल ली, इसलिए हमें बार बार टू से मल्टीप्लाई अब नहीं करना पड़ेगा। वन का गैप तो बारह और चौदह मतलब ट्वेल्व प्लस मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पे टू, ये कितना देगा मुझे फोर्टीन। यहाँ पर ट्वेंटी माइनस करना पड़ेगा कितना थ्री, कितना गैप टू, मतलब सिक्स, ये भी मुझे देगा फोर्टीन। तो ये हमारा फोर्टीन यहाँ पर आंसर है। फोर्टीन ही इसका एवरेज कॉस्ट आएगी। इसे आप weighted average वाले जो हमारा इस तरह का जो हमारा फॉर्मूला है उससे लगाकर भी देखेंगे तो यही हमारा आंसर आएगा फोर्टीन। तो आपको यहाँ पर एलिगेशन की स्केल यहाँ पर समझ में आ रही होगी कि हम सबसे छोटा वाला एवरेज इस तरफ लिखते हैं, बड़ा एवरेज एवरेज इस तरफ लिखते हैं, दोनों के हम ऊपर वेट लिखते हैं, उनके ऊपर कितना कितना वेट है। फिर हम इस स्केल को ड्रॉ करते हैं। पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर कितने गैप्स आएंगे, तो हम जो वेट होते हैं उन्हें हम ऐड कर देते हैं, उतने हम गैप बना देते हैं। फिर एक गैप के बीच में डिस्टेंस कितना होगा, तो हम देखते हैं कि टोटल डिस्टेंस कितना है आठ, गैप्स कितनी है चार, तो जो बीच में डिस्टेंस होगा वो दो दो का होगा, मतलब बारह के बाद तेरह नहीं आएगा, यहाँ पर चौदह आएगा। क्यों? क्योंकि हमें गैप दो दो की चाहिए। मार्किंग्स हमारी टोटल चार है, है ना। तो और फिर लास्ट में हमें पता है कि जो वेट होते हैं वो इस तरफ आता है, इसका वेट इस तरफ जाता है, तो बारह से तो मुझे ऊपर जाना पड़ेगा, तो ट्वेल्व में मैं एक गैप को जोड़ूंगा और एक गैप कितनी है दो की, इसलिए मैंने बारह प्लस दो लिखा जो आया चौदह। अब यहाँ पर बीस है, बीस में मुझे कितना तीन गैप पीछे जाना है, एक गैप है छः की, तो टोटल डिस्टेंस हुआ छः, तो मैंने लिखा twenty minus six is equal to fourteen. तो इस तरह से हम बनाते हैं एलिगेशन की स्केल को, है ना। अब हम कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं, उससे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी कि हम ये सब एलिगेशन में स्केल कैसे बना रहे हैं।
इस वाले क्वेश्चन में आप देखिए हमारे पास फिर दो स्टूडेंट्स के ग्रुप दिए हैं, एक का एवरेज है तीस, एक ग्रुप का एवरेज है तीस, दूसरे का एवरेज है चालीस, ठीक है, और रिजल्टेंट जो है वो आ रहा है थर्टी फोर। अब यहाँ पर पहला एवरेज कितना दिया है थर्टी, गैप के बाद यहाँ पर कितना है फोर्टी, और इनका टोटल एवरेज भी मुझे उन्होंने दे दिया है तो वो कितना है थर्टी फोर, है ना। The resultant group has an average of thirty four. अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है ratio of number of students in both group. अब हमें यहाँ पर रेशो निकालना है। फिर से हम चलते हैं अपनी ऊपर वाली स्केल ऑफ एलिगेशन पे। अब यहाँ पर जो हम एन वन और एन टू लिखते हैं, अभी तक के सारे क्वेश्चंस में हमने जैसे फाइव थ्री था या फिर थ्री और वन था, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये दोनों आपस में को प्राइम है, है ना, मतलब इनके बीच में वन के अलावा और कोई हाईएस्ट कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इन्हें हम आपस में क्रॉस नहीं कर पा रहे थे, इसलिए हमने जो वेट थे वो एज इट इज लिखे, थ्री और वन इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, है ना, उसे हम मतलब काट नहीं सकते आपस में, टू थ्री ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन मान लीजिए यहाँ पर तीन की जगह होता, ये हम हाइपोथेटिकल केस ले रहे हैं, अगर यहाँ तीन की जगह होता छः और यहाँ एक की जगह होता दो, तो हम क्या करते हैं, ऊपर जो वेट आते हैं चाहे तो एज इट इज भी हम लिख सकते हैं, लेकिन हम बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन ना करना पड़े तो इन वेट्स को आपस में हम जो इनके हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होते हैं वो हटा देते हैं। जैसे यहाँ पर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है टू, तो टू से मैं इसे डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएगा थ्री, टू से इसे डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएगा वन। तो काम मैं थ्री और वन में ही करता। अगर यहाँ पर छः किलो और यहाँ पर दो किलो होता तो भी मैं वेट यहाँ पर थ्री और वन ही लेता। क्यों? क्योंकि छः और दो आपस में कैंसिल आउट हो रहे हैं, मतलब इनके बीच में कुछ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है जिसे मैं हटा सकता हूँ। तो यहाँ से मैंने टू वाले फैक्टर को हटाया तो मुझे दिया थ्री और यहाँ पर दिया वन। तो उसी उसी लॉजिक को हमें यहाँ पर भी लगाना है। अब यहाँ पर वेट मुझे लिखना है तो मैं यूज कर लेता हूँ ग्रीन। दो एवरेज दिए हैं तीस और चालीस वाले ग्रुप को हमने मिलाया और जो ग्रुप नया बना उसका एवरेज कितना हुआ हमारा थर्टी फोर। अब मुझे बताना है कि इसका और इसमें दोनों ग्रुप के स्टूडेंट्स का रेशो कितना है। तो अगेन मुझे पता है थर्टी फोर और फोर्टी के बीच में जितना भी गैप होगा वो कहां पर जाएगा, इसके ऊपर या इसके ऊपर, यहां पर जाता है, हमेशा क्रॉस होता है। तो फोर्टी और थर्टी फोर के बीच में गैप है सिक्स का, तो यहां पर मैं लिखूंगा सिक्स। अब यहां पर थर्टी फोर, थर्टी और थर्टी फोर के बीच में गैप कितना है फोर, तो यहां पर मैं लिखूंगा फोर। ठीक है, अब यहां आया सिक्स वेट और यहां पर आया फोर वेट, मतलब मैं रेशो लिख सकता हूं सिक्स इज टू फोर, और ऑफकोर्स मुझे सिंप्लीफाई करके लिखना है तो मैं लिखूंगा थ्री इज टू टू। मतलब यहां पर जो वेट थे इन्हें हम आपस में इनका एच सी एफ हटा के लिखते हैं, यहां पर हो जाएगा थ्री, यहां पर हो जाएगा टू। सिक्स और फोर को हमने लिखा और उसे हमने सिंप्लीफाई कर दिया थ्री और टू, मतलब थ्री और टू। एब्सोल्यूट नंबर्स हमसे पूछे नहीं है, हमसे सिर्फ रेशो यहाँ पर पूछा है। एब्सोल्यूट नंबर हम यहाँ पर बता भी नहीं पाएंगे क्योंकि हमें पता ही नहीं कि टोटल ग्रुप में कितने लोग हैं, लेकिन हमें सिर्फ यहाँ पर रेशो पूछा था। तो जो वेट्स होता है यहाँ पर हमने निकाल निकाला जो है वो है वेट्स का रेशो।
दो हमें एवरेज दिए थे, तो रिजल्टेंट एवरेज भी हमें पता है, हमें सिर्फ यहाँ पर इनका रेशो निकालना था। तो हमारा आंसर कितना आया, थ्री इज टू टू। तो यहाँ पर जो लर्निंग है वो है कि जो वेट ऊपर होते हैं इन्हें भी अगर इनके बीच में कुछ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है तो उसे हम हटा देते हैं। क्यों हटा देते हैं? ताकि हमारे कैलकुलेशंस ईजी रहें। ये हुआ हमारा थर्ड एग्जाम्पल। अब हम चलते हैं फोर्थ पर। अब यहाँ से मैं आपको अलग-अलग टाइप दिखाना चाहता हूँ कि किस किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं जहाँ जहाँ पर हम एलिगेशंस लगा सकते हैं। ठीक है, जैसे अगर हम ऊपर की बात करें तो यहाँ पर हमने देखा था कि हम प्रॉफिट वाले, प्रॉफिट एंड लॉस वाले क्वेश्चंस में हम यहाँ पर लगा रहे थे। यहाँ पर हमने दो रिजल्टेंट ग्रुप्स को हमने यहाँ पर ऐड किया, उस पर हमने लगाया। ये भी हमारा रिजल्टेंट ग्रुप वाला था, उसमें लगाया। फिर यहाँ पर हम इस वाले एग्जाम्पल को देखते हैं। 20 लीटर एक वैरायटी का सोडा है जो कि 40 लीटर दूसरे वैरायटी के सोडा से हमें मिलाना है। ठीक है, the price of first variety of soda is 20, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 20 और जो दूसरा वैरायटी है उसका कीमत कितना है 35, यहाँ हम लिखेंगे 35। तो ये मेरा बन गया स्केल, 20 से 35 के बीच की स्केल है। अब इसके बीच में मैं मार्किंग लगाऊंगा, लेकिन कैसे लगाऊंगा, पहले मैं वेट देखूंगा। पहली वैरायटी जो है उसमें कितना है, 20 लीटर है, तो मैं इसे ग्रीन से लिख देता हूँ वेट को, यहाँ पर हो जाएगा 20। दूसरी वैरायटी कितना है, 40 लीटर है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम 40। अब हमें पता है 20 और 40 के बीच में एचसीएफ है, तो उसे हम कैंसिल आउट करेंगे, ये हो जाएगा 1, ये हो जाएगा 2। हमें निकालना क्या है, find the cost of mixture. ठीक है, सेम चीज करनी है, हमें मिक्सचर का कॉस्ट निकालना है। अगेन इसमें क्या करेंगे, पहले हम देखेंगे यहाँ पर कितना वेट है टोटल, वन प्लस टू तीन, मतलब एब्सोल्यूट वेट में हमें काम नहीं करना है, हमें हमेशा रेशो में काम करना होता है। तो यहाँ पर है 3, मतलब हमें 3 पार्ट में डिवाइड करना है, तो 1 और 2 कितना हो गया, 1 2 3, 3 पार्ट में डिवाइड हो गया। दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, 35 और, अ, 20 में, तो हमारा डिफरेंस आ रहा है 15 का। 15 को मुझे कितने पार्ट में डिवाइड करना है, 3 पार्ट में डिवाइड करना है, मतलब एक एक पार्ट कितने का होगा, 5-5 यूनिट का होगा। तो यहाँ पर कितना आएगा, 20 के बाद 25, 25 के बाद 30, 30 के बाद 35। अब हमें निकालना है, अ, एवरेज मिक्सचर का कॉस्ट निकालना है, तो 20 से मुझे राइट हैंड साइड पे चलना है, तो मैं 2 कंसिडर करूंगा, दो, दो यूनिट का मतलब 10, तो 20 प्लस 10 हमें देगा 30। अगर मैं 35 से देखना चाहूँ तो 35, पीछे जाना है स्केल में तो माइनस कितना, एक यूनिट, एक यूनिट किसके बराबर है, 5 के, तो माइनस फाइव, ये भी मुझे 30 देगा। तो यही हमारा आंसर है। तो एवरेज कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 30 रुपीज़ पर लीटर। तो इस तरह से हमने लगाया यहाँ पर एलिगेशन। अब हम नेक्स्ट चलते हैं इस वाले एग्जाम्पल में। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ हम और देख लेते हैं कि हम कैसे डिसाइड करेंगे कि इनमें से वेट कौन सा है, है ना, ये चीज़ हम एक मिस कर रहे हैं, तो ये भी हम देख लेते हैं। सबसे ऊपर चलते हैं, कि ये सब हमें दिया हुआ है, अब इसमें से वेट कौन सा होगा। तो वेट हम कैसे डिसाइड करेंगे, हम देखेंगे पहले हम, ये हम पहले देखेंगे कि weighted average को अगर हम नॉर्मल तरीके से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं लाइट ब्लू से कैसे करके देखता हूँ। 12 और 20 क्या है हमारा कॉस्ट पर केजी है, लेकिन 5 यहाँ पर 3 और यहाँ पर 8 है ना। तो जो चीजें न्यूमरेटर में भी आती हैं और डिनोमिनेटर में भी आती हैं वही हमारा वेट बनती है, है ना। अब जैसे जनरल फॉर्मूले में हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे N1 है ना, यहाँ पर N2 और यहाँ पर है N1 plus N2। तो जो N1 और N2 हैं जो कि हमारे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में आते हैं वही हमारे वेट होते हैं। तो सब जगह देखिए आप, यहाँ पर 5 और 3 को हमने वेट बनाया है, है ना, यहाँ पर 3 और 1 को हमने वेट बनाया है, है ना। और नीचे चलें तो यहाँ पर 30 और 40 तो एवरेज थे, लेकिन वेट हमने किसको बनाया, आ, अच्छा यहाँ पर तो हमें वेट निकालना ही था, तो यहाँ पर हमने वेट किसी को नहीं बनाया, वो तो हमें निकालना ही था। यहाँ पर 20 और 35 हमें दिया है, 20 और 35, और वेट हमने किसको बनाया, 20 और 40 को, अलग अलग थे, है ना। अगर इससे मैं अगर इसका आपको नॉर्मल इक्वेशन से सॉल्व करके अगर हम देखें तो ये कैसे बनता, पहला वाला है 20 लीटर का, कितना प्राइस है 20, प्लस दूसरा वाला है 40 लीटर, कितना प्राइस है उसका 35, और डिवीजन में कितना लेते हैं टोटल लीटर 20 और 40, 20 प्लस 40। तो अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला 20, ये वाला 40 और वही 20 प्लस 40 यहाँ पर आ रहा है। तो जो चीज़ न्यूमरेटर में है और वही डिनोमिनेटर में आ रही है उसी को हम यहाँ पर 20 और 40 वेट बनाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में किसे वेट बनाना है और किसे एवरेज बनाना है वो आपको यहाँ से पता चल गया। अब यहाँ पर बीच में एक क्वेश्चन हमारा रह गया था, इसे भी देख लेते हैं। अगेन सेम तरह का क्वेश्चन है, average average weight of students of class of 40 is 35 और जो 20 बच्चों की क्लास है उसका एवरेज है 20। तो हम यहाँ पर ले लेते हैं 20, यहाँ पर ले लेते हैं 35। 20 कितना है वेट इसका, कलर चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर 20, 35 वाले का यहाँ पर है 40। अगेन सेम ऊपर वाला एग्जाम्पल हो गया, तो ये 1, ये 2 और जैसा हमने सॉल्व किया था अगेन ये हमें देगा कितना 30। जब 20, 20 में हम 2 ऐड कर, आ, कितना यहाँ पर गैप आएगा हमारा, 5 5 का गैप आएगा, तो हमें 20 प्लस 2 इंटू फाइव मतलब 10, मतलब हमें मिलेगा 30, या 35 माइनस 1 इंटू फाइव फिर से हमें मिलेगा 30। तो सारे एग्जाम्पल्स में आंसर और जो हमारे वैल्यूज़ है वो सेम है। मैं सिर्फ आपको लैंग्वेज बताना चाह रहा हूँ कि अब देखिए जैसे यहाँ पर हम स्पीड वाले क्वेश्चन जो आते हैं उन पर भी लगा रहे हैं, लेकिन वैल्यूज़ अगेन हमारी यहाँ पर सेम है। तो अब मैं इसे पूरा सॉल्व नहीं करूंगा, मैं सिंपली आपको स्केल बना के छोड़ दूंगा। यहाँ पर है 20, यहाँ पर है 35, ये होगा 20, ये होगा 35, वेट यहाँ पर जाएगा 20, या मैं यहाँ पर कलर चेंज कर देता हूँ, हमारा जो वेट इस केस में रहेगा वो जाएगा ट्वेंटी, यहाँ पर वेट कितना जाएगा फोर्टी। अगेन ये हमारा केस हुआ वन इस टू टू का, फिर से आंसर हमारा कितना आएगा थर्टी, है ना, क्योंकि वैल्यूज सारी सेम है। मैं सिर्फ यहाँ पर लैंग्वेज चेंज कर रहा हूँ कि यहाँ पर पहले यहाँ पर हमने प्रॉफिट लॉस वाले देखे, फिर हमने मिक्सचर वाले क्वेश्चंस देखे, फिर हमने क्लास वाले क्वेश्चन देखे, ये हमने टाइम स्पीड वाले क्वेश्चन देखे। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि कहाँ कहाँ पर इस तरह के हम यूज़ करते हैं एलिगेशन को, किन किन हमारे क्वेश्चन टाइप्स में ये एप्लीकेबल होता है। अब जैसे ये वाला केस है, यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो जो हमारा डेटा है वो फिर से सेम है। A car agency sold twenty cars at twenty percent profit, तो ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हमारा यहाँ पर आएगा। यहाँ कितना आएगा thirty five percent profit, thirty five percent लिख लेते हैं। वेट कितना जाएगा, यहाँ पर बीस कार है तो बीस का वेट जाएगा। यहाँ पर पैंतीस के लिए चालीस कार है तो चालीस का वेट जाएगा। Again one is to two बनेगा और आंसर हमारा कितना आएगा थर्टी परसेंट। ठीक है, तो ये हुआ हमारा प्रॉफिट लॉस के केस में। फिर से प्रॉफिट लॉस का एक और एग्जाम्पल है, इसे भी आप पढ़िएगा। डेटा यहाँ पर भी सेम है, a trader earns profit of twenty percent, तो ट्वेंटी परसेंट हमने यहाँ पर लिख लिया। और कितना प्रॉफिट है जो जिसे हमें मिक्स करना है, thirty five percent, thirty five percent हमने मिक्स कर लिया। अब वेट कितना डालेंगे, twenty percent of twenty percent of his goods, तो अगर हंड्रेड परसेंट है तो उसमें से ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर चला जाएगा, तो बीस परसेंट हमने यहाँ पर बेचा और चालीस परसेंट जो टोटल का वो हमने यहाँ पर बेचा। अगेन ये कितना बनेगा हमारा ratio one is to two का, तो यहाँ पर प्रॉफिट परसेंट कितना आएगा, फिर से थर्टी परसेंट आएगा। तो डेटा वैल्यू में हर क्वेश्चन में सेम लिया था, ये चीज़ें मैंने आपको लैंग्वेज चेंज कर करके बताई है कि कैसे प्रॉफिट एंड लॉस में हम काम कर रहे हैं, है ना, उसके अलग अलग टाइप में किस तरह से एप्लीकेबल होगा, या फिर टाइम स्पीड डिस्टेंस में किस तरह से लगेगा, या फिर क्लास वाले क्वेश्चंस में किस तरह से लगेगा, या फिर दो लिक्विड के मिक्सचर में जब हम बनाते हैं तब हम किस तरह से एलिगेशन लगाएंगे। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ से समझ में आएंगी। अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा एक अलग है क्वेश्चन, इसे आप देखिएगा। अगेन यहाँ पर जो एलिगेशन की जो हमने स्केल बनाई थी, एक हमने लिखा था ए वन, फिर हमने लिखा था ए टू, फिर हमारा एवरेज बीच में आया था ए, और ए वन के ऊपर हमने वेट दिया था एन वन और ए टू के ऊपर हमने वेट दिया था एन टू। अब ये जो हमारे पास टोटल कितनी वैल्यूज हो गई, पांच चीजें हो गई। जैसे यहाँ पर अगर हम देखें, ये रहा हमारा स्केल ऑफ एलिगेशन, एक चीज ये, दूसरी चीज ये, तीसरी चीज ये, चौथी ये, पांचवी ये, है ना। अब क्या होता है, इसमें कई सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। हो सकता है हमें इनमें से कोई भी चार चीजें दी हों और पांचवी चीज हमसे पूछ लें। जैसे हो सकता है कि तीन हमें ये पहला एवरेज, दूसरा एवरेज और रिजल्टेंट एवरेज दे दे, एक का वेट दे दे और दूसरे का वेट पूछे, है ना। या फिर अभी तक हम देख रहे थे कि हमें एवरेज दोनों दे दिए, दोनों वेट दे दिए और बीच का हमसे एवरेज पूछ लिया। तो कोई भी चार चीज़ें दे के आपसे बची हुई एक चीज़ इसमें से पूछी जा सकती है। तो इस तरह से हम इसको एक्सटेंड करेंगे। लास्ट वाला जो क्वेश्चन है वो इसी पर बेस्ड है। अब यहाँ पर दो सॉल्यूशन है हमारे पास, एक 90 परसेंट और एक 97 परसेंट प्योरिटी के, उन्हें मिक्स किया है हमने और कितना बना है हमारा 94 परसेंट। और टोटल सॉल्यूशन का जो हमारा जो टोटल कैपेसिटी है वो कितनी है, 21 लीटर्स। अब इसे हम देख लेते हैं, हमारे पास दो एवरेज दिए हैं और तीसरा हमें रिजल्टेंट भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो अगेन हम अपनी स्केल बनाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड पर लिखेंगे सबसे छोटा वाला 90 परसेंट, राइट हैंड साइड पर हम लिखेंगे सबसे बड़ा वाला 97 परसेंट। अब हमें इसका रिजल्टेंट पहले से दिया हुआ है कितना, 94 परसेंट। मान लेते हैं कि 94 परसेंट यहाँ कहीं पर आएगा। अब हमसे ये बताया है कि जो 94 परसेंट का जो टोटल सॉल्यूशन बनेगा ये टोटल है 21 लीटर का, और हमसे पूछ लिया है कि पहले वाले मतलब 90 परसेंट वाले का कितना हमें लीटर सॉल्यूशन ऐड करना है। मतलब बेसिकली हमसे इन्होंने पूछा है कि इसमें बताइए इसका वेट कितना है और यहाँ पर वेट कितना है, हमसे सिर्फ यहाँ का वेट पूछा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें पता है जब हमें यहाँ पर तीन चीज़ें दे दी हैं तो हम इनके बीच का गैप भी निकाल सकते हैं। अगर गैप निकाल सकते हैं तो हम ऊपर के वेट का रेशो भी लिख सकते हैं। जैसे 94 परसेंट और 97 परसेंट के बीच का गैप कितना है, थ्री का, तो थ्री हमारा कहाँ जाएगा, इस तरफ, तो ये हमने लिख दिया वेट ऊपर थ्री। अब 90 और 94 परसेंट में गैप कितना है, फोर का, फोर का हमारा कहाँ जाएगा गैप, यहाँ पर, तो यहाँ हमने लिख दिया four. Three is to four, ये क्या है, थ्री इज टू फोर, ये हमारा रेशो है वेट्स का। 90 परसेंट वाले का तीन यूनिट का वेट है, 97 वाले का फोर यूनिट का वेट है। अब टोटल मतलब अगर ये तीन लीटर होता तो ये चार लीटर होता, ये छः लीटर होता ये वाला तो ये आठ लीटर होता। इसी तरह से हमारी स्केल चलती रहेगी। लेकिन अब हमें यहाँ पर दिया है टोटल जो हमारा रिजल्टेंट है वो 21 लीटर का है, मतलब इन दोनों को मिला के 21 लीटर बनता है। अब अगर मैं इन दोनों को मिलाऊं तो थ्री प्लस फोर मुझे कितना देगा, ये मुझे देगा सेवन, है ना। और मुझे जाना कितने में है, ट्वेंटी वन पे, मतलब मुझे इसे थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसे मैं अगर थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो ये हो जाएगा नाइन, इसे मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, और मुझे मिलेगा कितना, ट्वेंटी वन। यही तो मुझे चाहिए। इसका मतलब यहाँ पर जो होगा नाइन लीटर्स और यहाँ पर होगा ट्वेल्व लीटर्स। हमसे कौन सा पूछा है, फर्स्ट सॉल्यूशन, तो फर्स्ट सॉल्यूशन का हमारा आंसर हो जाएगा नाइन लीटर्स। अगर सेकंड वाला पूछता तो हम वो भी बता देते हैं यहाँ से ट्वेल्व लीटर्स। तो इस तरह से हमें यहाँ पर जो हमारी स्केल ऑफ एलिगेशन है उसमें टोटल हमारे पास कितनी पांच चीज़ें होती है, उनमें से कुछ भी चार चीज़ें हमें देके हमसे पांचवी चीज़ पूछी जा सकती है। या फिर जैसे यहाँ पर टोटल रिजल्टेंट हमें दे दिया था, हमने टोटल उसका रेशो निकाल दिया, रेशो का हमें पता है कि टोटल इक्कीस बनना चाहिए, तो उसे हमने रेशो को हमने यहाँ पर मॉडिफाई किया और नाइन और ट्वेल्व यहाँ से हमने ले लिया। मतलब ये बेसिकली क्या होते हैं, हम नंबर सिस्टम वाले या रेशो वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, इन्हें हम बोलते हैं इक्विवेलेंट रेशोज। इसमें इसे इक्विवेलेंट बनाने के लिए हमने यहाँ पर क्या किया, मल्टीप्लाई बाय थ्री किया। तीन से मल्टीप्लाई करके इस रेशो को हमने इस रेशो में कन्वर्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे पास सेवन आ रहा था, लेकिन चाहिए था हमें यहाँ पर ट्वेंटी वन। तो मुझे पता है तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे ट्वेंटी वन मिल जाएगा। तो ये होते हैं हमारे इक्विवेलेंट रेशो, ये हम देख चुके हैं। तो इस तरह से हम, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, इस तरह से हम एलिगेशन को यूज करते हैं इस तरह के क्वेश्चंस में। तो एलिगेशन कहाँ कहाँ अप्लाई होगा, हमने देखा एलिगेशन हम वहां अप्लाई करते हैं जहां पर भी हम अपना जो, अगर ये सारे एग्जाम्पल्स की बात करें, इस तरह का हमारा फॉर्म बनेगा, weighted average का इस तरह का फॉर्म बनेगा। एलिगेशन हम हमेशा एट अ टाइम दो क्वांटिटीज में लगाते हैं, तो एलिगेशन के लिए हमेशा हम ये वाला पार्ट देखेंगे। अब weighted average जिस भी तरह के क्वेश्चंस में लग सकता है वहां वहां एलिगेशन भी लगेगा। अब वेट क्या होगा, उसमें ये जो एन वन, एन टू और जो डिनोमिनेटर में एन वन आ रहा है, एन टू आ रहा है, है ना। तो जो चीज़ें न्यूमरेटर में आ रही है, अगर वही चीज़ें डिनोमिनेटर में भी आ रही हैं तो वही हमारे बनते हैं वेट्स। जैसे यहाँ पर एन वन, यहाँ पर एन टू, ठीक है। तो होपफुली आप आज की क्लास में आपको एलिगेशन के कंसेप्ट क्लियर हुए होंगे। अगर थोड़ा सा भी आपको कंफ्यूजन है तो आप क्वेश्चंस को एक बार देखिए, पढ़िए, पहले उन्हें weighted average के मेथड से सॉल्व करके देखिए, वो सबसे जनरल बिल्कुल basic method है। उसके बाद उनमें आप एलिगेशन लगाना शुरू करिए, तो आपको एक क्लैरिटी बनती जाएगी कि हाँ इस इस तरह के क्वेश्चंस में एलिगेशन लगते जाते हैं, फिर आप इन्हें एग्जाम में आसानी से लगा पाएंगे। तो आज के सेशन को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में।